पाठ छः, सर्वनाम, सबका नाम, प्रोनाउन। मदन, अंकित देखो, गौरव गेंद से खेल रहा है। चलो मदन और अंकित भी गेंद से खेलें। अंकित हाँ हाँ चलो मदन और अंकित भी गेंद से खेलते हैं। मदन, गौरव, क्या मदन और अंकित भी गौरव के साथ गेंद से खेलें? गौरव, क्यों नहीं? मदन और अंकित भी गौरव के साथ खेलो। ऊपर दी गई बातचीत पढ़ने में बड़ी अटपटी लग रही है। कारण क्या है? कारण है कि इस बातचीत में मदन, अंकित और गौरव नाम का प्रयोग बार बार हुआ है। इसी बातचीत को यदि इस प्रकार लिखा जाए तो ठीक लगेगा। मदन, अंकित देखो, गौरव गेंद से खेल रहा है। चलो हम भी गेंद से खेलें। अंकित हाँ हाँ चलो हम भी गेंद से खेलते हैं। मदन, गौरव, क्या हम भी तुम्हारे साथ गेंद से खेलें? गौरव, क्यों नहीं, तुम भी मेरे साथ गेंद से खेलो। इस बात में हम, तुम्हारे, तुम और मेरे शब्द क्रमशः मदन, अंकित और गौरव के स्थान पर प्रयोग किए गए हैं। ये शब्द सर्वनाम शब्द है। जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा शब्दों के स्थान पर किया जाता है, उन्हें सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम का अर्थ है सबका नाम। सर्वनाम शब्दों के प्रयोग से वाक्य सुंदर और सहज लगता है। मैं, हम, तू, तुम, तुम्हें, वह, यह, आप, कोई आदि शब्द सर्वनाम हैं। हिंदी भाषा में प्रयोग होने वाले कुछ सर्वनाम। एक, जिसके बारे में बात की जाए, उसके लिए वह, उसे, वे, उसको, उनको, उन्हें, उनका, उनके आदि। दो, जिससे बात की जाए, उसके लिए तू, तुम, तुम्हारा, तुम्हें, आप, आपका, आपको आदि। तीन, जो बात करने वाला है, उसके लिए तू, तुम, तुम्हारा, तुम्हें, आप, आपका, आपको आदि। चार, जो बात करने वाला है उसके लिए मैं, मेरा, हम, हमारा, हमें, मुझे, मुझको आदि। पाँच, कौन, क्या, कोई आदि भी सर्वनाम है। सर्वनामों के रूप वचन के अनुसार बदल जाते हैं, जैसे एक वचन, बहुवचन, मैं, हम, उसने, उन्होंने, मुझे, हमें, उसका, उनका, मेरा, हमारा, यह, ये, तू, तुम, तुम सब, इसे, इन्हें, वह, वे, इसने, इन्होंने, उसे, उन्हें, इसका, इनका। हमने सीखा।
संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। सर्वनाम शब्दों के भी दो वचन होते हैं, एक वचन और बहुवचन। सर्वनामों के रूप वचन के अनुसार बदल जाते हैं।